नमस्कार दोस्तों, CompetitionCommunity के YouTube Channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है और इकोनॉमी बेस्ड current affairs लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। जो समय अवधि हम कंसिडर करेंगे इस current affairs के लिए वह है 22 मार्च से 28 मार्च। कंटेंट बहुत ही कम है। कंटेंट कम होने के साथ साथ में इसकी उपयोगिता जो है वह ज़्यादा उपयोगिता प्रीलिम्स आधारित दिख रही है, मेंस आधारित नहीं है। तो बहुत ज़्यादा कंटेंट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट भी नहीं है, तो थोड़ा रिलैक्स होने वाला टाइम ही है। पहले कंटेंट पर हम बात करते हैं। पहला कंटेंट आधारित है एक बुक पर। बुक का नाम है इंडियन एग्रीकल्चर टुवर्ड्स 2030। ये बुक किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? नीति आयोग और खाद्य एवं कृषि संगठन के द्वारा। तो इस तरह का क्वेश्चन वन डे एग्जाम में पूछा जाता है कि फलाना कोई बुक है, इस बुक को किसने लॉन्च किया है, इस बुक का पूरा नाम क्या है और कहाँ लॉन्च किया है, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं। इस बुक का पूरा नाम क्या है? Indian agriculture towards 2030, pathways for enhancing farmers income, nutritional security and sustainable food and farmer system, ये इसका पूरा नाम है। इस पुस्तक में कौन-कौन से विषय शामिल हैं? तो भारतीय कृषि में किस प्रकार के बदलाव हो रहे हैं या किस प्रकार के बदलाव करने की आवश्यकता है, उस पर बात कही गई है। संरचनात्मक सुधार और शासन किस प्रकार से प्रयास कर सकती है, उस पर बात कही गई है। आहार विविधता, पोषण और खाद्य सुरक्षा के बारे में लिखा गया है। कृषि में जो जलवायु जोखिम आ रहे हैं उसका किस प्रकार से प्रब-, प्रबंधन करना है, मैनेजमेंट करना है, उस पर बात कही गई है। विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार किस तरह से कृषि को आगे बढ़ा सकते हैं, इस पर भी बात कही गई है। भारत में जल और कृषि परिवर्तन का सहजीवन, कीट महामारी तैयारी और जैव सुरक्षा, एक सतत और जैव विविधता वाले भविष्य के लिए परिवर्तनकारी कृषि पारिस्थितिकी आधारित विकल्प पर आधारित भी बात लिखी गई है। अब ये जो आप पिलर्स देख रहे हैं, जितना कंटेंट आप देख रहे हैं, इस कंटेंट का एक सेकेंडरी यूज आप कर सकते हैं। क्या यूज कर सकते हैं? इस कंटेंट का आप मेंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। किस प्रकार से? मान लेते हैं कि इस टॉपिक पर बेस्ड कोई एसे आ जाए, कृषि पर समस्या पर बेस्ड कोई एसे आ जाए, या फिर आपके जीएस तीन अर्थात पेपर 5 पर कोई क्वेश्चन आ जाए, तो इन सारे क्वेश्चन पर आप इस कंटेंट पर बात कर सकते हैं। आप जितने भी यहाँ पर पिलर्स हैं, सभी पिलर्स पर दो-दो line with recent data fact अगर आप लिखें तो आपका इससे तैयार हो जाएगा और एक बहुत ही खूबसूरत आंसर तैयार हो जाएगा। मार्क्स आपको काफी अच्छे मिलेंगे और साथ ही साथ आप रेफरेंस दे देंगे कोई भी फैक्ट लिखने का इस बुक का। तो नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया बुक है, तो ये काफी प्रमाणित सुझाव हैं। तो इस प्रमाणित सुझाव का अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो बेशक नंबर अच्छे मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बागवानी फसलों के क्षेत्र और उत्पादन का 2020-21 के लिए अंतिम अनुमान और 21-22 के लिए पहला अग्रिम अनुमान आ गया है। क्या-क्या बात हुई है? तो 2020-21 में, एक मिनट, 2020-21 में बागबानी फसलों के अंतर्गत क्षेत्रफल कितने थे? 27.48 मिलियन हेक्टेयर। और 21-22 का जो अग्रिम अनुमान आया है, पहला अग्रिम अनुमान आया है, मतलब अभी ये अंतिम नहीं है, अभी अंतिम आने में टाइम है। तो अग्रिम अनुमान के अनुसार वर्ष 2021-22 में 27.56 हेक्टेयर क्षेत्र में बागवानी फसल लगाए गए थे। उत्पादन कितना हुआ था? तो 334.60 मिलियन टन 2020-21 में और 333.25 मिलियन टन 21-22 में। तो ये आपको याद रखना है। सामान्यतः आपको दिख यही रहा होगा कि क्षेत्रफल बढ़ा हुआ है पिछले साल की तुलना में, लेकिन जो उत्पादन है वो थोड़ा सा कम हुआ है। चलिए समझते हैं अब इसके अंदर जो फैक्ट्स लिखे हुए हैं उस पर भी बात कर लेते हैं। फैक्ट जो आधारित होंगे सामान्यतः फलों के उत्पादन, सब्जियों के उत्पादन, आलू के उत्पादन और टमाटर के उत्पादन पर आधारित होगा। तो वैसे तो आलू, प्याज, टमाटर ऐसे स्पेसिफिक अलग-अलग के डेटा उतने याद करने जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी आप एक बार नजर घुमाकर चल लें, क्या मालूम कुछ फैक्ट याद हो जाए और आप इसका एग्जाम में इस्तेमाल कर सकें। लेकिन बहुत ज्यादा रटने के पीछे परेशान होने की जरूरत नहीं है, इतने डेटा भी हम नहीं रट सकते, ये संभव भी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2020-21 में कुल बागवानी उत्पादन रिकॉर्ड 334.60 मिलियन टन होने का अनुमान है और ये 2019-20 की तुलना में लगभग 14.13 मिलियन टन ज्यादा है और प्रतिशत के आधार पर 4.4% अधिक है। तो 19-20 की तुलना में उत्पादन बढ़ा हुआ है। फलों का उत्पादन 102.08 मिलियन टन की तुलना में 102.48 मिलियन टन होने का अनुमान है, अर्थात ये भी बढ़ा हुआ है, थोड़ा सा ही लेकिन बढ़ा हुआ है। सब्जियों का उत्पादन 188 था 19-20 में और 20-21 में ये हो गया है 200.45 मिलियन टन, अर्थात प्रतिशत में 6.5% अधिक है। तो 19-20 की तुलना में ये जो उत्पादन है वह बढ़ा हुआ है, ये अभी तक के फैक्ट के अनुसार। आलू का उत्पादन छप्पन दशमलव एक सात मिलियन टन के रिकॉर्ड उत्पादन का अनुमान है और 19-20 में आलू का उत्पादन 7.61 मिलियन टन से अधिक है, उतना अधिक है। टमाटर का उत्पादन 21.18 मिलियन टन होने की सूचना है, जबकि 19-20 में ये 20.55 मिलियन टन का ही उत्पादन हुआ था। प्याज का उत्पादन 26.64 मिलियन टन होने का अनुमान है। क्लियर है? तो ये प्याज का हो गया, आलू का हो गया, टमाटर का हो गया, उत्पादन बढ़ा है, इतना याद रखना है। फैक्ट अगर याद हो जाए ठीक है, नहीं तो इतना ध्यान रखना है कि 19-20 की तुलना में 20-21 में बढ़ा हुआ है। ठीक, एक्चुअली में अभी जो इकोनॉमिक सर्वे के डेटा आए हैं, उस इकोनॉमिक सर्वे के डेटा में कहा गया है कि कृषि क्षेत्र कोविड महामारी की वजह से सबसे न्यूनतम प्रभावित क्षेत्र है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अच्छे मानसून थे, अच्छे मानसूनी वर्ष थे और इस अच्छे मानसूनी वर्ष की के वजह से जो फसलों का उत्पादन है वो बढ़ा है वर्ष 2021 में। तो इस बात को न्याय संगत करने के लिए आप कुछ फैक्ट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये अनुमानों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं इस बात को रखने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। सुगंधित और औषधि फसलों में 12.4% की वृद्धि दर्ज की गई है। रोपण फसलों में 16.1 मिलियन टन की तुलना में 2021 में 16.63 मिलियन टन हो गया है। मसालों का उत्पादन 9.7% बढ़ा है, जो 19-20 में एक दस दशमलव एक चार मिलियन टन से बढ़कर 2020-21 में 11.12 मिलियन टन हो गया है। ठीक, वही बात, थोड़ा पढ़ो आगे बढ़ो, हर किसी डेटा को याद करने की जरूरत नहीं है। अब 21-22 की जो मुख्य विशेषता है प्रथम अग्रिम अनुमान के अनुसार, इस पर भी एक सरसरी निगाह हम देख लेते हैं, फिर उसके बाद एक ही फैक्ट और होगा, तो वीडियो ज्यादा लंबा नहीं है जैसा कि मैंने शुरुआत में बता दिया। 21-22 में 333.3 मिलियन टन होने का अनुमान है और 20-21 की तुलना में 0.4% कम होगा। तो 20-21 में ज्यादा था और 21-22 में कम होने वाला है। पिछले वर्ष की तुलना में फलों के उत्पादन में वृद्धि, जबकि सब्जियों, मसालों, फूलों के सुगंधित और औषधि पौधों और रोपण फसलों के उत्पादन में कमी की परिकल्पना की गई है। कमी होगा पिछले साल की तुलना में। फलों का जो उत्पादन है 2021 में 102 था और अब 102.9 मिलियन टन होने का अनुमान है। सब्जियों का उत्पादन 2021 में दो दो सौ दशमलव चार मिलियन टन की तुलना में 199 होने का अनुमान है। प्याज का 26 मिलियन टन के मुकाबले 31 मिलियन टन होने का अनुमान है। आलू का 56.2 मिलियन टन की तुलना में 53.6 मिलियन टन होने की उम्मीद है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। निर्यात तैयारी सूचकांक, ये ध्यान रखिएगा कि ये सूचकांक कौन जारी रखता है, ये अगला कंटेंट आ चुका है। ये जारी करता है नीति आयोग। नीति आयोग द्वारा प्रतिस्पर्धा संस्थान इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस के साथ साझेदारी में निर्यात तैयारी सूचकांक अर्थात एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2021 जारी किया गया है। निर्यात तैयारी सूचकांक करता क्या है? भारत की निर्यात उपलब्धियों का एक व्यापक विश्लेषण प्रस्तुत करता है। इस सूचकांक के अनुसार विभिन्न राज्यों का प्रदर्शन क्या है? गुजरात ने नीति आयोग के निर्यात तैयारी सूचकांक 2021 में लगातार दूसरी बार शीर्ष स्थान हासिल किया है। तो पहले तो ये सूचकांक जारी कौन करता है और कौन इसमें शीर्ष स्थान पर है? तो उत्तर है गुजरात। दूसरे नंबर पर है महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर है कर्नाटक।
तो बस इतना ही कंटेंट था इस सप्ताह में, तीन कंटेंट था और इसके अलावा भी कुछ कंटेंट थे लेकिन उसकी कोई उपयोगिता एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं लगी, इसलिए मैंने उसे अननेसेसरीली इस वीडियो का पार्ट नहीं बनाया। अगले सप्ताह में अगले सप्ताह के current affairs को लेकर मैं फिर आप लोगों के सामने उपस्थित रहूंगा। तब तक के लिए take care, good bye and thank you.